दोस्तों आज बात करेंगे हम wedding photography की। अब wedding photography दोस्तों हर शहर में होती है, हर छोटे-छोटे से गांव में होती है और बहुत सारे लोग जो है एक वेडिंग फोटोग्राफर बनना चाहते हैं। बट प्रॉब्लम ये होती है कि उन्हें सही रास्ता नहीं मिलता, उन्हें सही गाइडेंस नहीं मिलती, उन्हें ये नहीं पता होता कि भाई कौन से सही gears हैं, कितना पैसा हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, कितनी इसमें अर्निंग होती है, किस तरह से एक wedding photography का पूरा काम होता है। तो आज मेरे साथ है निखिल कुलकर्णी। अब निखिल जो है ये पूना बेस्ड एक वेडिंग फोटोग्राफर हैं, पूना बम्बई दोनों जगह रहते हैं ये। तो वैसे पूना के हैं बट बॉम्बे पूना दोनों अप डाउन करते रहते हैं। और ये एक्चुअली मेरी वर्कशॉप में आए थे आज के तीन साल पहले, मैं तब से इन्हें जानता हूँ और बहुत ही हार्ड वर्किंग लड़का है, बहुत ही टैलेंटेड एक वेडिंग फोटोग्राफर, पोर्ट्रेट फोटोग्राफर और commercial photographer and film maker भी है। तो आज हम बात करेंगे निखिल से कि wedding photography में किस तरह से शुरुआत करनी चाहिए, इनके gears कौन-कौन से हैं और किस तरह की वेडिंग्स में क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं, वो सारी चीज़ें हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को छोड़ के कहीं मत जाइएगा। Welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. सबसे पहले Nikhil, welcome to my channel. और आज हम आपके शहर पूना के अंदर हैं और ये पार्क भी बहुत सुंदर है जहां आज हम बैठे हैं और हमारा टॉपिक भी आज का बहुत ही इंटरेस्टिंग है wedding photography को लेके। सो निखिल, बहुत सारे सवाल आते हैं मुझे wedding photography को लेके, तो मैंने कहा आज आपसे बात करूं और हम वो सवालों को थोड़ा सा आसान बनाएं ताकि हमारे जो व्यूवर्स हैं उनको समझने में आसानी हो कि भाई wedding photography में किस तरह से पूरा सब कुछ काम होता है।
करेक्ट। हम्म।
तो शुरू करेंगे गियर से। सब लोग मुझे ज़्यादातर ये पूछते हैं कि भाई gears कौन से होने चाहिए। अब gears तरह तरह के आते हैं, तो एक तो आप मुझे बताइए आप कौन से गियर यूज़ करते हैं और कौन से मिनिमम gears होने चाहिए जिससे हम wedding photography कर सकते हैं।
एग्जैक्टली। ओके, फ़िलहाल तो मैं सोनी का गियर यूज़ कर रहा हूँ। सोनी का कैमरा है और फुल फ्रेम कैमरा है। पर अ, हाँ, मैंने चालू किया था मेरी wedding photography.
Model model name camera.
मेरा सोनी का A7 III है, वो एक हाइब्रिड कैमरा है अ, जिसमें आप photography भी कर सकते हो और वीडियोस भी ले सकते हो अच्छी तरीके से। और अ, पर हाँ, मैंने चालू किया था मेरी photography, wedding photography एक नॉर्मल क्रॉप सेंसर DSLR से। अ, तो ऐसा कुछ नहीं है कि फुल फ्रेम कैमरा ही चाहिए, पर अ, हाँ, इसमें अ, जो बिगिनर कैमरा है उसमें भी wedding photography अच्छी तरीके से हो सकती है।
Okay, so camera के अलावा कौन कौन से लेंसेज आप यूज़ कर रहे हैं अभी?
अभी अ, मेरे पास एक वाइड लेंस है अ, और एक टेली लेंस है और एक जूम लेंस है। जूम लेंस है twenty eight to seventy five M M, जो most of the range cover कर देती है अ, जो नेसेसरी है wedding photography में। फिर पोर्ट्रेट के लिए स्पेशली जब हम वेडिंग्स में पोर्ट्रेट खींचते हैं तब पोर्ट्रेट्स के लिए स्पेशली मैंने एक eighty five M M one point eight lens लिया है, जिससे बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, बहुत अच्छे पोर्ट्रेट्स निकल के आते हैं, बैकग्राउंड ब्लर अच्छा मिल जाता है। और उसके साथ एक एनवायरमेंटल पोर्ट्रेट्स लेने के लिए मैंने एक thirty five M M प्राइम लेंस रखा है 1.8 अपर्चर की, जिसमें ज़्यादा क्लोज नहीं लेकिन एनवायरमेंटल पोर्ट्रेट्स बहुत अच्छे से निकल जाते हैं और फुल लेंथ पोर्ट्रेट्स भी बहुत अच्छे से आते हैं।
ओके उसके अलावा जैसे मैं देख पा रहा हूँ आपने एक यहाँ पर लगाया हुआ है 28 टू 75 mm का टैमरॉन का लेंस, ये किस लिए काम आता है?
यस सर। ये मुझे मोस्ट ऑफ द सिचुएशंस, मतलब ये मेरा गो टू लेंस है पूरे वेडिंग के लिए। अगर एक ही लेंस लेने का जाना है तो twenty eight seventy five will be my choice after thirty five M M.
Okay so अगर आप सोच रहे हैं कि आपके पास बजट थोड़ा सा लिमिटेड है, एक ही लेंस में पूरी photography I mean wedding photography करनी है, तो निखिल के अनुसार 28 टू 75 टैमरॉन का जो यूज़ कर रहे हैं या आप कोई भी ब्रांड का ले रहे हो, ये फोकल लेंथ एक आइडियल फोकल लेंथ है।
Ideal फोकल लेंथ है, ये एक आइडियल फोकल लेंथ है जिसमें <laughs> ये एक आइडियल फोकल लेंथ है जिसमें हम वाइड की तरफ भी जा सकते हैं 24, 28 mm और टेली की तरफ भी जा सकते हैं 70 mm तक, सो that कोई भी सिचुएशन आता है, because wedding photography में हर बार एक चेंजिंग सिचुएशंस होती है, लाइट चेंज होते रहता है, सिचुएशन चेंज होती रहती है, सामने क्या आने वाला है हमें पता नहीं होता है, तो तुरंत एडजस्ट करने के लिए, तुरंत सेटिंग्स को चेंज करने के लिए और एक फोकल लेंथ चेंज करने के लिए, अपना एक पर्सपेक्टिव दिखाने के लिए ये लेंस बहुत काम आती है।
मैं मैं पकड़ लेता हूँ हाथ में आप। हाँ। Okay so in nutshell like एक तो 28 टू 75 टैमरॉन लेंस है, एक 35 mm 1.4 1.8 लेंस है एंड एक आपके पास में है अपना 85 mm 1.8 lens.
यस, एट है, यस, eighty five M M, eight,
सो ये तीन लेंसेज जो है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेंसेज हैं wedding photography के लिए, इसमें आप हर तरह का जो है काम कर पाएंगे। सो आई थिंक ये three lenses will be enough. उसके अलावा आप क्या क्या अदर एक्सेसरीज यूज़ करते हैं, जैसे कि फ्लैश हो गया या लाइटिंग gears हैं?
सर्टनली लाइट तो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा हमको नेचुरल लाइट मिलती है ऐसा नहीं है, काफ़ी बार वेडिंग्स में थोड़ा अंधेरा होता है, तो उस सिचुएशंस में uh, एक फ़्लैश होना बहुत ज़रूरी है। एक ऑन कैमरा फ्लैश जो ऑफ कैमरा भी यूज़ कर सकते हैं और एक ऑफ कैमरा फ्लैश थोड़ा पावरफुल होता है, डेडिकेटेड ऑफ कैमरा फ्लैश होता है, उससे हम अलग-अलग तरीके के इफ़ेक्ट्स दिखा सकते हैं photography में, अलग-अलग लाइटिंग्स दिखा सकते हैं, जिससे हम हमारी क्रिएटिविटी wedding photography में कैसे और उभर के ला सकते हैं, वो इम्पोर्टेंट हो जाता है।
तो थोड़ा थोड़ा मॉडल नेम बताएंगे?
वो है गोडॉक्स का AD200 PRO।
Okay,
हाँ, ये एक ऑफ कैमरा फ्लैश है, बहुत पावरफुल फ्लैश है और इतना इनफ हो जाता है अलॉन्ग विद द मॉडिफायर्स. ये ऑफ कैमरा फ्लैश है और इसके साथ एक ज़रूरत पड़ने पे मेरे पास एक ऑन कैमरा फ्लैश है which is a Godox V one.
Okay
तो these two flashes are enough for wedding photography.
Okay so अगर किसी के पास में ये दो फ्लैश है, एक पूरा wedding photography आप आराम से आराम से कर पाएंगे।
आराम certainly, yes.
उसके उस, उसके अलावा मैं कुछ यहाँ नीचे देख पा रहा हूँ, ये सब चीज़ें क्या क्या हैं थोड़ा सा बताएंगे?
Okay, these are the modifiers. तो जो ऑफ कैमरा फ्लैशेस होते हैं उनको लाइट को मॉडिफाई करने के लिए हम ये इस्तेमाल करते हैं। So for example this is a Godox invert inverted umbrella.
फिर ये एक ऑक्टा बॉक्स है जो हमें लाइट स्टैंड पे लगा के हम देख सकते हैं and this is the light stand.
Okay, so ये दो आप लाइट मॉडिफायर्स यूज़ कर रहे हैं अपने लिए और Sony A7 III आपके पास में कैमरा बॉडी है with three lenses and two flashes. तो दोस्तों आपने देखा एक बहुत ही कॉम्पैक्ट, बहुत ही मिनिमम गियर के साथ में निखिल जो है अपनी अच्छी खासी wedding photography कर रहा है। और यहाँ पर आप कुछ पिक्चर्स देख पा रहे हैं जो निखिल ने अपनी wedding photography से शूट किए हैं। यहाँ पे हर तरह के पिक्चर्स आप देख पा रहे हैं, चाहे एनवायरमेंटल पोर्ट्रेट्स हों, चाहे वेडिंग की अलग अलग सिचुएशंस में पिक्चर्स हों, कैंडिड शॉट्स हों, वो सारे आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं दोस्तों। सो अगर आपको wedding photography करनी है तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखिए कि आपके पास में ज़रूरी नहीं कि आपको बहुत सारा पैसा खर्च करना है। पैसा खर्च करिए लेकिन दिमाग लगा के। और जैसा निखिल ने बताया कि ज़रूरी नहीं कि आपको फुल फ्रेम कैमरा ही लेना है, एक महंगा कैमरा ही खरीदना है, बट आपके पास में एक राइट फोकल लेंथ, एक राइट फ्लैश, ये सारी चीज़ें होना ज़रूरी है। अगर आपका कैमरा नॉन फुल फ्रेम है, बिगनर लेवल का कैमरा भी है, तो भी आप अच्छी खासी wedding photography कर पाएंगे। अब जो मेरा दूसरा सवाल है Nikhil, that is again very important और बहुत सारे लोगों को कई बार नहीं पता होता कि wedding photography के अंदर मे, मेजर चैलेंजेस क्या होते हैं। जब हम किसी भी wedding photography में जाते हैं, जब हम शूट करते हैं, तो वहाँ पे आपको चैलेंजेस क्या फील होते हैं?
ओके, सबसे ज़्यादा चैलेंज होता है लाइट का। तो लाइट सिचुएशन को मैनेज करना पड़ता है। काफ़ी बार हम मंडप में देखते हैं कि पूरा हर जगह पे रेड रेड कारपेट है, रेड शामियाना है, तो वहाँ पे चैलेंजेस आते हैं लाइट से रिलेटेड। दूसरा होता है कि क्लाइंट के साथ बात करके उनको कन्विंस करना कि हमें ये ये पर्टिकुलर शॉट्स की ज़रूरत है, आपको कैसे हमारी photography हम अच्छी तरीके से दिखा पाएंगे, ये क्लाइंट्स को कन्विंस करना कभी-कभी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अम, बस इतने ही दो चैलेंजेस यूजुअली तो आते हैं।
Okay, so this like lighting is always tricky, मतलब अलग अलग तरह की लाइट्स होती है वहाँ पर, तो बहुत सारे लोग पूछते हैं वाइट बैलेंस को एडजस्ट करना हुआ उस टाइम में, तो ये सब कैसे काउंटर करते हो आप?
एग्जैक्ट। अ, हम यूजुअली जो इंसिडेंट लाइट जो पड़ती है, एम्बिएंट लाइट, उसको केल्विन के जो है टेम्परेचर होता है उससे कैलकुलेट करके हम लोग ये कर देते हैं। नहीं तो अब सोनी के कैमरास जो इतने एडवांस हो गए हैं उसमें हम डायरेक्टली वाइट बैलेंस जो है इंसिडेंट लाइट का उस वो ले सकते हैं तुरंत, and we can start with the photography. Major thing is to shoot in raw. हम जब रॉ में शूट करते हैं तो वी हैव द लिबर्टी कि हम लाइट को बाद में एडजस्ट कर सकते हैं, कलर टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं, और मेन हमारा फोकस जाता है काम की तरफ, ना कि uh, कैसे फ़ोटो कलर कैसे आ रहा है, क्या आ रहा है, उस पर ध्यान देने की जगह पे हमारा फोकस जाता है कि हम किस तरीके से अच्छे से अच्छा कॉम्पोजिशन करके दिखाएं, किस तरीके से हम अच्छे से अच्छा क्रिएटिविटी दिखा पाएँ, उसकी तरफ हम ज़्यादा ध्यान देते हैं।
ओके, सो, दोस्तों यहाँ पर एक बात निकल के आती है, देखिए बहुत ही अच्छी बात निखिल ने बोली है कि भाई जब आप wedding photography करें तो उस वक्त आप बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ों में मत जाइए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताइए कि आप रॉ पे शूट करिए, क्योंकि अगर आप रॉ पे शूट करेंगे तो आप बाद में पोस्ट प्रोसेसिंग के अंदर सारे कलर वलर सब एडजस्ट कर पाएंगे। लेकिन अगर आपकी कॉम्पोजिशन अच्छी नहीं है, आपकी फ्रेमिंग अच्छी नहीं है, आपने सही मोमेंट को मिस कर दिया तो वहाँ पर सारी गड़बड़ हो जाती है। और जैसा निखिल बताया भाई क्लाइंट को इंप्रेस करना मुश्किल हो जाता है। तो उस टाइम पर आपको इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है। You have to just pay attention to the right moment, right framing, right composition and सही मोमेंट्स को पकड़ना ही एक अच्छे वेडिंग फोटोग्राफर का जो है आर्ट होता है। तो निखिल एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगा, बहुत सारे लोग पूछते हैं wedding photography के लिए कि ये ओवरऑल ये करियर कैसा है, इसमें अर्निंग पोटेंशियल कितना है, कितने इसमें जो है इनकम हो जाती है, जनरली क्या क्या पैकेजेस होते हैं। मैं नहीं पूछ रहा आप कितना चार्ज करते हो because वो आपका एक पर्सनल चीज़ है, बट एक थोड़ा लोगों को आइडिया तो दे सकते हो कि ये कितना एक अच्छा वेडिंग फोटोग्राफर कितना अर्न कर सकता है पर वेडिंग के हिसाब से।
ओके, um, जब बिजनेस स्टार्ट करते हैं, हम नए नए होते हैं wedding photography में, तब हमारे पास गियर भी उतना प्रोफेशनल नहीं होता है। तो जो स्टार्टिंग गियर होता है उसमें से हमने ज़्यादा से ज़्यादा हम कितना अच्छा दे पाते हैं, forgetting forget about the gear, हम हमारी तरफ से कितना अच्छा क्रिएटिविटी दिखा पाते हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिविटी दिखा के क्लाइंट्स को कांटेक्ट करके, फ़िलहाल तो हम चालू करते हैं फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के वेडिंग्स के से, तो उनको हम हमारे रिजल्ट दिखा सकते हैं कि देखो हम ऐसे फ़ोटोज़ अच्छे से खींच सकते हैं। तो धीरे धीरे अपनी photography बढ़ती और अच्छी होती होती जाती है। तो फिर यही फ़ोटोज़ और ये जब हम सोशल मीडिया पे और दूसरे चैनल्स पे जब दिखाते हैं और लोगों को अप्रोच करते हैं, तो फिर वो हम कन्वर्ट कर सकते हैं as our clients. And then जैसे जैसे हमारी photography अच्छी होती जाती है, we can buy better gear and फिर और क्रिएटिविटी दिखा के, it's always a fight between creativity कि हम हर बार कितना अच्छा दिखा सकते हैं। क्लाइंट को हमेशा कुछ ना कुछ नया चाहिए होता है।
राइट, नो बट मेरा सवाल था इसमें अर्निंग पोटेंशियल का कि भाई एक कितना आप एक, क्योंकि बहुत लोग पूछते हैं कि भाई आप चार्ज कितना करते हैं, मतलब कितना एक कमाई कितनी हो सकती है इसमें। क्योंकि क्या होता है ना, एक मेरे पास मेरा चैनल बहुत सारे लोग छोटे छोटे गाँव में भी देखते हैं लोग, they are very talented, बहुत टैलेंट है उनमें।
Certainly
अब प्रॉब्लम आता है एक तो कॉन्फिडेंस नहीं है, है ना, उनको लगता है कि यार मैंने दो तीन लाख रुपए डाल दिए gears में, मैं पता नहीं इसको रिकवर कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, इसमें कितना पैसा मिलता है।
करें।
अब हर सिटी के अंदर रेट्स अलग होते हैं, तो भी जैसे आप पूना शहर में आप करते हो या आप मुंबई में करते हो, चलो ये तो बहुत बड़े शहर हैं दोनों, लेकिन एक एवरेज आपने मतलब कितना एक आदमी कमा लेता है इसके अंदर, एक छोटा सा एक आइडिया देंगे तो अच्छा रहेगा दर्शकों के लिए।
हम्म। Sure sure sure. Well, On an average we can start from twenty five thirty thousand के पैकेज से लेके हम फाइव लैक्स सिक्स लैक्स के पैकेज तक हम जा सकते हैं। तो इसमें इतना अर्निंग पोटेंशियल है। Yes it depends on how much you are creative और उसका हम बाद में uh, कितना कॉस्ट कर सकते हैं, क्लाइंट को कितना चार्ज कर सकते हैं उस पर।
ओके इट्स बेसिक जैसे आप कई वेडिंग फोटोग्राफर से पाँच लाख छः लाख भी चार्ज करते हैं। So what is the difference like वो ऐसा एक्स्ट्रा क्या वो लोग प्रोवाइड करते हैं? मेरे हिसाब से टीम बड़ा होता होगा या ज़्यादा लोग लगते होंगे बेटर gears हैं।
हाँ, बेटर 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 gears तो होते हैं उनके पास और एक्सपीरियंस इज़ मोर इम्पोर्टेंट कि हम uh, कितना कितने एक्सपीरियंस है हमको, उस हिसाब से फिर वो रेट्स बढ़ते जाते हैं। There are photographers who charge like twenty lakhs, fifteen lakhs for a wedding, तो उनका उतना प्रोफिशिएंसी आ गई है उतनी इंडस्ट्री में और wedding photography में कि uh, उतने बड़े क्लाइंट्स उनके पास आ जाते हैं।
ओके
But yes, hard work is the most important thing.
Okay
जितना आप आप हार्ड वर्क करोगे उतना ही आपको आपकी जो photography है वो सुधरती जाएगी और फिर आप अर्न कर पाओगे उतना। So you can start from twenty five thousand and reach to twenty five lakhs.
Okay so एक निखिल के अनुसार एक अच्छा खासा जो है यहाँ पर आपको एक रेंज मिलती है। आ, जैसे हम लोग फैशन photography में तो मैं भी एक चीज़ छोटी सी बताना चाहूँगा। देखिए मेरे हिसाब से gears आर इम्पॉर्टेंट महंगे gears आपको हेल्प करते हैं आपकी photography को आसान बनाते हैं। बट जो मुझे लगता है निखिल जो मैंने फील किया मतलब हमारी इंडस्ट्री में वहाँ पर आपके काम की वैल्यू है। मतलब आप आप आपकी एक तो photography कितनी क्वालिटी वाली है नंबर टू आपका डिलीवरी कितनी जल्दी है that is again very important and number three आप क्लाइंट को की प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करते हो।
Exactly, yes,
मतलब हम लोग के केस में तो ये होता है कि भाई अगर किसी को कैटलॉग शूट कराना है लुक बुक है किसी का या किसी का इवन मॉडलिंग पोर्टफोलियो है तो आप वो क्लाइंट को समझना कि वो क्या चाह रहा है आपसे उसके हिसाब से अगर आप सोल्यूशन दोगे तो फिर क्लाइंट पे करता है अच्छे से।
certainly certainly,
तो ये एक क्वालिटी मेरे ख्याल से वेडिंग में भी सब चलता होगा कि भाई आपकी किस तरह की वेडिंग चाह रहा है, किस तरह के आप शॉट्स उनको दे रहे हो, अल्टीमेटली आप पूरी वेडिंग को किस तरह से कैप्चर कर रहे हो, वो भी एक एक आर्ट ही है पूरा कि मतलब कितने लोग हैं, किस तरह से कितनी बड़ी गैदरिंग है, उसको किस तरह से आपने पूरा कवर करके फाइनली जब आप आप एल्बम लेके जाते हो तो वो दिखता है कि आपने किस तरह से उस मोमेंट्स को कैप्चर किया है।
correct correct, हाँ, करेक्ट, डिलीवर करते हैं एल्बम लेके, करेक्ट करेक्ट।
एंड एक चीज़ और पूछना चाहूँगा निखिल कि इसमें जैसे ये तो पार्ट हो गया हमारा एक शूटिंग का, अब वेडिंग ख़त्म हो गई तो उसका प्रोसेस क्या होता है? आप पिक्चर्स को कैसे सेलेक्ट करते हो, कैसे डिलीवर करते हो?
ओके, um, सबसे इम्पोर्टेंट है कि जैसे ही वेडिंग ख़त्म हो जाता है कि uh, समझो हमारे पास 2000 फ़ोटोज़ आ गए हैं, तो कलिंग द फ़ोटोज़ और फ़ोटोज़ के जो अच्छे फ़ोटोज़ नहीं आए हैं उसको सॉर्ट करके जो uh, एक अच्छे वाले जो फ़ोटोज़ हैं उस पर आना, ये बहुत बड़ी टास्क है और ये बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है। जैसे ही हम आ, वो कलिंग करेंगे फ़ोटोज़ का और एक पर्टिकुलर क्वांटिटी पे आएंगे, उसको जल्दी से जल्दी प्रोसेस करके क्लाइंट को देना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लाइंट का जब वेडिंग ख़त्म हो जाता है जो एक्साइटमेंट रहता है फ़ोटोज़ देखने का वो एक हफ़्ता दस दिन में तक रहता है। तो जल्दी से जल्दी जितना हम डिलीवर कर पाएंगे क्लाइंट को उतना वो क्लाइंट खुश हो जाता है और उनका सेटिस्फैक्शन, क्लाइंट सेटिस्फैक्शन हो जाता है। और फिर उसके बाद आ, हम यूजुअली क्लाइंट को बोलते हैं कि अपना एल्बम का अगर इतना इतने फ़ोटोज़ का एल्बम करना है तो आप हमको सिलेक्ट करके दे दो इतने इतने फ़ोटोग्राफ्स और फिर उनसे जल्दी से जल्दी फ़ोटोज़ मिलना वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमें आगे एल्बम डिज़ाइनिंग करना पड़ता है और फिर एल्बम प्रिंटिंग करके उनको डिलीवर करना पड़ता है।
ठीक है, तो ये एक सारा प्रोसेस है दोस्तों। अब निखिल फटाक से दो ऐसी एडवाइस जो आप देना चाहोगे कोई भी अपकमिंग वेडिंग फोटोग्राफर्स को, उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? दो एडवाइस जल्दी से।
अ, पहले तो अपना gear, forget about the gear, creativity is more important. आप जो अपने पास अवेलेबल गियर है उसमें ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या दे सकते हैं क्लाइंट को और कितना हर बार एक नया कुछ क्रिएटिविटी ला सकते हैं काम में, ये इम्पोर्टेंट है। And deliverables, you should deliver what you promise, ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है।
okay ओके, तो दोस्तों ये एक छोटा सा आज मैंने इंटरव्यू किया है इनका, उम्मीद है आपको थोड़ा सा आइडिया आया होगा wedding photography के बारे में। और फिर निखिल से अब कभी दोबारा मुलाकात होगी तो हम थोड़ा और इसके साथ अच्छे से बात करेंगे। अभी लाइट जो है तेज़ी से नीचे जा रही है, तो आई होप आपको कैमरा में अच्छा दिखाई दे रहा होगा, बट मैं मुझे अभी इस इंटरव्यू को यहीं रोकना पड़ेगा बिकॉज लाइटिंग हमें सपोर्ट नहीं कर रही है। सो आज के लिए इतना रखते हैं दोस्तों। उम्मीद है आज के इस वीडियो से आपको थोड़ी हेल्प मिली होगी। आपके कमेंट्स का मुझे रहेगा इंतजार, और आप जो भी कमेंट्स करें मैं कोशिश करूँगा उनके जवाब देने की। So thank you, thank you so much Nikhil, and thanks for coming.
Thank you sir, thank you.
और निखिल का जो इंस्टाग्राम आईडी है मैंने लगा दिया नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं।
Absolutely,
और इनके कोई भी सवाल हो तो निखिल को आप डीएम करके भी इनसे आप पूछ सकते हैं।
absolutely, thank you sir.
चलो thanks, thanks lot Nikhil, thanks.